आप देख रहे हैं kissa kursi ka. अब सबसे पहले बात करते हैं हम एक छोटे राज्य की, जहां पर एक ऐसी वारदात हुई जो बड़ी चर्चा में चल रही है। इससे पहले आपने एक और दूसरे छोटे राज्य उत्तराखंड में देखा था। अब बात हिमाचल की करेंगे। यहां भी टेंशन है, हिंदू मुसलमान की तनातनी का मामला यहां भी दिखाई दे रहा है। ये वो राज्य हैं जहां पर मुस्लिम आबादी 10% या उससे कम ही होगी, लेकिन हिंदू मुसलमान पॉलिटिक्स यहां पर जमकर हो रही है। देश में मुसलमान मतदाता क्या सोच रहा है मोदी के बारे में, rahul gandhi के बारे में, इन दोनों में से किसके साथ जाना पसंद कर रहा है, ये सब हम आपको दिखाएंगे आंकड़ों के साथ। लेकिन पहले आपको बताते हैं हिमाचल प्रदेश के चंबा में और उत्तराखंड के उत्तरकाशी में जो हुआ उसका क्या प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हिमाचल के चंबा में एक दलित हिंदू लड़के का कत्ल हुआ, बड़ा विभत्स तरीके से कत्ल हुआ और यहां तक कि उसके शव के टुकड़े करके फेंक दिए गए। बताया गया कि वो एक मुस्लिम लड़की से प्रेम करता था, विषय ये था। लेकिन अब देखिए इसका रिएक्शन आया। 22 साल का मनोहर जो कि मुस्लिम लड़की से प्यार करता था, इस रिश्ते के बारे में घर की लड़की के घर वालों को पता चला, वो नाराज हो गए और 6 जून को लड़की वालों ने मनोहर को अपने घर बुलाया और उसकी पीट पीट कर हत्या कर दी और फिर डेड बॉडी के 7 टुकड़े कर दिए। उसका सर तक धड़ से अलग कर दिया गया, दोनों हाथ पैर काट दिए गए, बोरे में भरकर नाले में फेंक दिया गया। 3 दिन बाद जब स्थानीय लोगों को वहां कुछ बदबू आने लगी तब पहचान हुई और हंगामा हुआ और नाराज लोगों ने जो आरोपी थे उनके घर को आग के हवाले कर दिया। वो आप देख रहे हैं उसकी तस्वीर और इसको लेकर के जबरदस्त विरोध प्रदर्शन भी हो रहे हैं। और उत्तरकाशी में लव जिहाद का मामला पकड़ा गया था। लव जिहाद का मामला सामने आने के बाद वहां पर तनाव है। उत्तरकाशी में मुस्लिम युवक ने एक नाबालिग लड़की को भगाने की कोशिश की, ये इल्जाम लगा। इसके बाद हिंदूवादी संगठन भड़क गए। मुस्लिम दुकानदारों को दुकान बंद करने का अल्टीमेटम दे दिया गया और अल्टीमेटम के बाद उत्तरकाशी में कई मुस्लिम दुकानदारों ने दुकान बंद कर दी, पलायन भी हुआ, ये भी बताया जा रहा है। इस सब के बीच 15 जून को हिंदू संगठनों ने एक महापंचायत बुलाई थी। पुलिस ने इसकी इजाजत नहीं दी, धारा 144 लगा दी। हिंदू संगठनों ने अपनी महापंचायत रद्द कर दी। लेकिन इसके जवाब में 18 जून को देहरादून में मुस्लिम संगठनों ने एक महापंचायत बुलाई है और वो इस बात पर अड़े हैं कि हम किसी भी सूरत में इसे करके ही रहेंगे, हम इसे निरस्त नहीं करेंगे। तो ये आपके सामने दो छोटे राज्यों की जो परिस्थिति है वो हमने रखी। अब इन सब के बीच मुस्लिम मतदाता जो है वो उसकी क्या सोच बन रही है ये हम आपको दिखाते हैं। एक नया सर्वे जो बता रहा है कि क्या कुछ रुझान, कुछ बदलाव, परिवर्तन दिखाई दे रहा है मुस्लिम वोटर के मन में मौजूदा सरकार को लेकर के।
इसमें कई सारे सवाल पूछे गए थे, लेकिन सीधा सीधा सवाल ये पूछा गया कि आप किस पार्टी को वोट देंगे। तो इसमें इंपॉर्टेंट है, जैसे ज़्यादातर हिंदू जो उसमें रिस्पोंडेंट्स थे उसमें से 45 परसेंट ने कहा bjp को वोट देंगे, 26 परसेंट ने कहा congress को। मुस्लिम रिस्पोंडेंट्स में से 15 प्रतिशत ने bjp के लिए वोट देने की बात कही और ये bjp के लिए बड़ा उत्साहवर्धक डेटा हो सकता है। चवालीस परसेंट मुसलमानों ने कहा वो congress पार्टी के साथ हैं, 15 परसेंट bjp के साथ और अन्य दूसरे और नामों के लिए 36 परसेंट लोगों ने अपनी प्रेफरेंस बताई। लेकिन ये 15 प्रतिशत मुसलमान अगर ये कह रहे हैं कि वो bjp को वोट देना चाहते हैं तो ये अपने आप में बड़ी बात है। अगर वाकई में ऐसा चुनावों के वक्त होता है तो bjp के लिए ये बहुत अच्छी खबर हो सकती है। और ऐसे ही सीधे सीधे नरेंद्र मोदी का नाम लेकर भी सवाल पूछे गए कि प्रधानमंत्री वो किसको बनाना चाहते हैं। आ, ये पार्टी को लेकर सवाल था। उसके बाद सीधे पीएम फेस को लेकर सवाल पूछा गया, तो उसमें आप देखेंगे कि हिंदू रिस्पोंडेंट्स में से 50 परसेंट ने नरेंद्र मोदी का नाम लिया, 24 ने rahul gandhi का। और ओवरऑल वोटिंग पैटर्न को छोड़ दीजिए, वोटिंग प्रेफरेंस को छोड़ दीजिए, जब नरेंद्र मोदी का नाम आता है तो मुसलमानों में ये वरीयता, ये प्रेफरेंस जो है एक परसेंट और बढ़ गई। 16 परसेंट मुसलमानों ने कहा कि वो नरेंद्र मोदी को अगला प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। जाहिर है अगर वो अगला प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं तो फिर वोट भी वो करेंगे। तो ये एक बिल्कुल ताज़ा सर्वे है, लोकनीति सीएसडीएस का ये सर्वे जिसका डेटा हम आपको दिखा रहे हैं। और प्रधानमंत्री पद पर मोदी पसंद हैं, इसके बारे में आप देखिए 16 परसेंट मुसलमान कह रहे हैं हाँ। हिंदू मतदाताओं में से जो रिस्पोंडेंट सर्वे के थे उसमें से 45 परसेंट ने कहा हाँ, और पसंद नहीं में 21 परसेंट हिंदू कहते हैं हमें पसंद नहीं है मोदी का कामकाज, और उनतालीस परसेंट कहते हैं उन्हें, मुसलमान कहते हैं कि उन्हें नरेंद्र मोदी का काम पसंद नहीं है। लेकिन ये जो 15 परसेंट और 16 परसेंट का आंकड़ा bjp के लिए और नरेंद्र मोदी के नाम पर दिखाई दे रहा है, इतना वोट तो bjp को आज तक कभी नहीं मिला, ये बात साफ है, चाहे कितनी बड़ी जीत किसी भी राज्य में हो गई हो। तो फिर सवाल सर्वे पर करें या, आ, कुछ <laughs> या, या जो वो कह रहे हैं वो वोट, वोट डालने जाते जाते मन बदल जाता है,
नहीं, मन भी बदल जाता है। और 2022 का उत्तर प्रदेश का जो चुनाव था उसमें मुस्लिम मोहल्लों में जो लोग गए, जो बातचीत हुई, टेलीविज़न चैनल्स पे जो दिखाया गया, उन्होंने कहा कि हम योगी जी को मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, लेकिन bjp को वोट नहीं देंगे।
तो कैसे <laughs> तो ये कैसे होगा?
तो अब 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 इससे इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि प्रधानमंत्री के रूप में मोदी को देखना चाहते हैं, लेकिन वोट देंगे कि नहीं, इस पर सवाल है।
पंद्रह परसेंट तो कह रहे हैं हम वोट भी देंगे, सवाल ये है।
लेकिन आप याद कीजिए हैदराबाद में जो नेशनल एग्जीक्यूटिव हुई थी bjp की, जब पहली बार पसमानदा मुसलमानों की बात की थी प्रधानमंत्री ने, तो उन्होंने कहा था ये सोच के मत जाइए कि वोट मिलेगा कि नहीं, जाइए, मिलिए, उनसे बात कीजिए, उनको अपनी बात समझाने की कोशिश कीजिए, वोट मिलेगा नहीं मिलेगा ये बात की बात है।
तो ये ये कोशिश जो है bjp की कोशिश कई कई फ्रंट पर है। एक ये है कि जो भी मुसलमान bjp के साथ आता है वो अपने समाज में तनखैया घोषित हो जाता है। मुसलमान उसको मुसलमान ही नहीं मानते। वो चाहे आप शहनवाज हुसैन को देखिए, चाहे मुख्तार अब्बास नकवी को देखिए, या कि आरिफ मोहम्मद खान को देखिए।
या आरिफ मोहम्मद खान।
आरिफ मोहम्मद खान जैसा नेता जो है bjp के टिकट पे उत्तर प्रदेश से चुनाव हार जाता है। तो इससे अंदाज़ा लगता है कि जो है मुसलमान bjp के मुसलमान उम्मीदवार को भी स्वीकार करने को तैयार नहीं है।
हम्म।
तो मुसलमानों को टिकट अगर bjp दे दे भी दे तो उसका नतीजा कुछ नहीं निकलना है।
तो भी कोई फ़ायदा नहीं।
तो सीट हारने के लिए क्यों कोई पार्टी जो है टिकट देगी किसी को भी? भाई हर पार्टी का क्राइटेरिया सबसे बड़ा तो ये होता है विनेबिलिटी, कि कौन जीत सकता है, जिसके बारे में पहले से पता हो ये जीत ही नहीं सकता।
अभी जो आपने लेकिन बात कही कि अगर कोई bjp का के समर्थन में कहता भी है तो अपने ही समाज के अंदर उसका बहिष्कार शुरू हो जाता है, तो क्या वो ही चीज हमें इस सर्वे में दिखाई दे रही है कि अगर 15 परसेंट कहते हैं bjp को वोट कर सकते हैं मुसलमान, 16 परसेंट कहते हैं नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते हैं। अब वो सर्वे में तो बोलने के लिए तैयार है क्योंकि जो सवाल पूछ रहा है उसे नहीं फर्क पड़ता कि ये कौन सा समाज से है, लेकिन वोट देने की बात जब आएगी तब वो जो प्रेशर होगा समाज का वो उसे नहीं जाने देगा।
नहीं, लेकिन सर सौरभ, मैं एक चीज़ इसमें एक पॉजिटिव चीज़ देख रहा हूँ। जैसे गिलास आधा खाली आधा भरा, मैं आधा भरा देख रहा हूँ। पहले तो पंद्रह परसेंट बोलने के लिए भी तैयार नहीं होते थे। अटल बिहारी वाजपेयी जैसा उदार छवि का के नेता, उन्होंने भी इस देश में छः साल प्रधानमंत्री रहे, तब ये आंकड़ा पंद्रह परसेंट से नीचे रहा होगा अगर तब सर्विस किया जाता। तो कम से कम ये सफलता तो नरेंद्र मोदी की सरकार की है या योगी जी की है कि अगर पंद्रह परसेंट सार्वजनिक रूप से स्वीकार कर रहे हैं कि हम उनको वोट दे सकते हैं या देंगे या देने का मन है, तो ये भी कम बड़ी सफलता नहीं है।
इस पर मैंने किसी एक किसी एक इंटेलेक्चुअल का बयान देखा कि, कि हिंदुस्तान के मुसलमान जो हैं, जो ऐसे डेटा जब आते हैं तो कहते हैं स्टॉकहोम सिंड्रोम है। स्टॉकहोम सिंड्रोम होता है ना, किसी ने आपको अगवा कर रखा है
हाँ
हाँ।
और आप धीरे धीरे उसी को उसी को उसके पक्ष में बोलने लगते हैं, उसको पस, उसकी अच्छाइयां आपको नजर आने लगती हैं।
हाँ तो उसके पक्ष में बोलने
तो दस साल में मुसलमानों के साथ वो हो गया है।
नहीं, वो तो ये है ना कि वो जो कहावत है कि भाई अब हैं तो ये सरकार में, ये सिंड्रोम ये है, अब इनके खिलाफ बोलने का क्या क्या फ़ायदा, तो पक्ष में ही बोलो।
नहीं, ये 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 नहीं है,
लेकिन ये बात सही है, जो सरकारी योजनाएं हैं उनका जो लाभ मिला है,
अच्छा, इसमें इसमें क्या इस, इस सोच में क्या खराबी है? अगर आप एक मुस्लिम पर्सपेक्टिव से सोचिए भी कि भाई अच्छा ये ताकतवर है, यही लोग सरकार में आ रहे हैं, लग रहा है आगे भी शायद कुछ वर्ष इनकी सरकार रहेगी, अब इनके सामने इनके विरोध में खड़ा देख के हमें दिखा के हमें क्या फायदा है?
नहीं, ये
ये व्यवहारिक तकाजा है, ये व्यवहारिक
नहीं, मुझे
ये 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 तो एक बात है।
तकाजा है।
असली बात यह है कि उन्होंने देखा कि इनका विरोध करने पर भी हम इनको रोक नहीं पा रहे हैं। जो मुस्लिम वोट का वीटो था सत्तर पचहत्तर साल में, उसको नरेंद्र मोदी ने तोड़ दिया है।
ये बात ओवैसी कहते हैं। ओवैसी यही कहते हैं कि तुम ना जिता पाओगे ना हरा पाओगे।
हाँ, तो तो मोदी ने भाई
तो जो अप, वो कह, वो अपने पर्सपेक्टिव से कहते हैं तुम अपना नेता चुनो, तुम अपने आदमी को आगे
वो
आप बताइए
बढ़ाओ।
वो वो तो बहुत
कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में तिहत्तर सीटें bjp अस्सी में से जीत जाए बिना मुस्लिम वोट के तो फिर मुस्लिम वोट मिले न मिले क्या फ़र्क पड़ता है?
जी।
नहीं, मुझे लगता है इसके एक पक्ष की चर्चा जो सबसे महत्वपूर्ण है, जिसे विनोद जी ने भी कहा, आठ परसेंट के आसपास वोट मिलता था अटल जी को, जो सर्वेज में आता था, मुसलमान आठ प्रतिशत के आसपास वोट करता था। नरेंद्र मोदी के 2019 के चुनाव में वो नौ प्रतिशत हुआ, जो अलग अलग सर्वेज आए। और अभी अगर ये जो भी सर्वे, ये जो सर्वे आपने दिखाया, अगर 15 प्रतिशत मुसलमान ये कह रहा है तो इसको ये मानना चाहिए, और हम सबको मानना चाहिए, अच्छा रहेगा लोकतंत्र के लिए भी, कि ये जो लाभार्थी है और उसके साथ साथ एक वर्ग जिसको लगता है ठीक है भाई, ऐसे तो जातियाँ भी लड़ती हैं, ऐसे तो लोग भी लड़ते हैं, ऐसे तो किसी का भी बुरा कोई सरकार करती है, और तो और हमने अलग अलग राज्यों में देखा है कि एक वर्ग के अलावा दूसरे की सरकार आती है तो उसको कुछ नहीं मिलता है। तो हमको लगता है कि एक बड़ा वर्ग है मुसलमानों में जो इस चीज के लिए तैयार हुआ। दूसरा, नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ की छवि भले ऐसी हो या जितने भी मुख्यमंत्री हैं भारतीय जनता पार्टी के, लेकिन सरकारी योजनाओं में वो कतई कोताही नहीं करते। दूसरा, कोशिश करते हैं कि कुछ हम बेहतर करते हुए दिखें जो अल्पसंख्यकों के लिए, मुसलमानों के लिए। तो मुझे लगता है कि यह भी एक बड़ी वजह है जिसकी वजह से पंद्रह प्रतिशत सोलह प्रतिशत का जो एक आंकड़ा दिख रहा है वो नजर आ रहा है।
अभी जो दूसरा फैक्ट हमने अभी दिखाया था वो ये कि बड़े मुद्दे जो कि माना गया कि मुस्लिम पॉपुलेशन को इफेक्ट कर सकते हैं, उनका यूपी में कोई बहुत बड़ा रिएक्शन नहीं दिखाई गया। भाई लाउड स्पीकर उतर जाएँगे मस्जिदों से, ये कौन सोच सकता था? और योगी आदित्यनाथ में उसमें उसमें कोई उन्होंने भेदभाव नहीं किया, मंदिरों के भी उतारे, मस्जिदों के भी उतारे।
हाँ। इसीलिए इसीलिए अगर अगर वो केवल मुसलमानों या मस्जिद के यहाँ से या मस्जिदों से हटवाते तो रिएक्शन हो सकता था।
इसीलिए इसीलिए ये सही तो रिएक्शन।
ये देखा कि ये सरकार जो है, जो नियम बना रही है, जिस कानून पे चल रही है, वो सबके लिए बराबर से है। तो अगर मंदिर में बजता रहता लाउड स्पीकर और मस्जिद में रोक दिया जाता तो फिर जो है, इसीलिए किसी भी मुद्दे पर जब आपकी राय गलत को गलत कहती है और सही को सही, तब आपकी बात का असर होता है। जब आप पिक एंड चूज करने लगते हैं कि यहाँ हम इसको सही कहेंगे और यहाँ गलत कहेंगे, फिर लोगों को लगता है कि नहीं, ये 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 ठीक।
एक मुद्दे पर पिक एंड चूज जो है काफी कहा जाता है और उसकी विदेशों में भी बड़ी चर्चा होने लगी है बुलडोजर की, कि बुलडोजर जो है ये मुसलमानों के घरों पे ज्यादा चलता है।
अब आप बताइए कि इंग्लैंड में जितने लोग जेल में हैं उनमें से तीन या चार परसेंट हिंदू है और सत्तर परसेंट से ज़्यादा मुसलमान है। तो बुलडोज़र चल रहा है वहाँ। जिस समाज से अपराध ज़्यादा होगा उसके लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी ज़्यादा होगी।
तो ये ये
तो इसमें भी कोई भेदभाव नहीं है।
एनकाउंटर की की संख्या देख लीजिए, जितने एनकाउंटर हुए उसमें देख लीजिए कितने परसेंट जो है मुसलमानों का हुआ है और कितने परसेंट हिंदुओं का हुआ है।
हम्म।
तो आप जब बड़ी पिक्चर देखेंगे तब आपको दिख, आप केवल तीन चार माफिया को देखेंगे और कहेंगे कि नहीं नहीं ये तो सब मुसलमान थे, तो वो माफिया थे कि नहीं पहले तो ये तय हो।
हम्म।
अगर माफिया थे और उनके खिलाफ कार्रवाई हुई तो गलत हुई क्या, या इसलिए छोड़ देना चाहिए था कि वो मुसलमान हैं?
पहला बुलडोजर जो चला वो विकास दुबे के यहाँ चला,
बड़ी घटना थी वो।
बड़ी बड़ी घटना थी। पहला बुलडोजर मुझे लगता है वहीं चला, बुलडोजर का जो चलन शुरू हुआ। उसके बाद फिर बुलडोजर बाद में अतीक अहमद के यहाँ के उनके सब लोगों के यहाँ या और जो तमाम सारे इस तरह के मामले आए तो बुलडोजर वहाँ चला। लेकिन बुलडोजर को लेकर के ये ज़रूर है कि कई बार बुलडोजर की अति भी हुई, जैसे औरैया की घटना हुई जिसे बुलडोजर ने जाके गरीब की झोपड़ी को ही गिरा दिया और वो आग लगा ली औरत की। तो कम से कम बुलडोजर के मामले में ये ज़रूर है कि अति उत्साह में जो बुलडोजर चल जाता है, खासकर अधिकारी जिस तरह से चला देते हैं, तो वो कई बार भारी पड़ जाता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए बुलडोजर के मामले में बहुत बेहद संवेदनशीलता की ज़रूरत है। तो और बुलडोजर एक विपक्ष को मुद्दा ही मिल गया। akhilesh yadav तो इस बुलडोजर बाबा ही कहते हैं उनको कि बुलडोजर की सरकार, बुलडोजर, वो उन्होंने इसको मुद्दा बना लिखा। अब बुलडोजर पे बहस भी है कि साहब बुलडोजर आप चलाते हैं तो किस कानून के तहत चलाते हैं। मान लीजिए अगर किसी ने गलत घर बनाया है तो जब जैसे बन रहा था उस वक्त क्यों बनने दिया, ये सारे मुद्दे आते हैं बहस में।
ठीक है।
और मान लीजिए कोई अपराधी है, वो फरार है, तो उसके घर पे आपने गिरा दिया तो कोई उसके पीछे कानून है कि नहीं कानून है, क्या है, तो ये सारे बहस हैं बुलडोजर को लेके।
इसी एक्चुअली यही एक्चुअली यही बात bjp के समर्थक भी कहते हैं या पार्टी भी यही कहती है, भाई ये तो अगर गिराया होगा, कुछ गलत होगा तो कोर्ट हम ही को सजा देगा, हमको हम वो रोके, रोकेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
हाँ, तो ये
अब बहरहाल अब ये बातें अब और राज्यों के अंदर भी होने लगी हैं। नरेंद्र मोदी ने जिस आउटरीच की बात की हर्षवर्धन जी, जिसका जो हमने बताया कि भैया मन की बात की उर्दू कॉपियां छाप करके बांटेंगे, आप मदरसों में जाकर के योग दिवस जो है वो मनाएंगे, ये ये क्या बता रहा है? अब ऐसे प्रयास इससे पहले नहीं हुए हैं।
नहीं, मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात की अगर हम, बड़ा अच्छा आपने संदर्भ दिया, उसको एक उदाहरण के तौर पर भी पेश किया जाना चाहिए। एक भी राजनीतिक बात उसमें नहीं है, वो इस देश के हर नागरिक के लिए एक बराबर लागू होती है। और मुझे लगता है कि मोदी सरकार मुसलमानों से यही बात कर रही है, क्योंकि अगर आप कहेंगे कि 370 का मसला ये हिंदू मुसलमान हो गया तो फिर तो मुश्किल होगी, भाजपा के एजेंडे में है वो तो वो करेंगे। अगर आप कहेंगे कि नहीं राम मंदिर नहीं बनना चाहिए, हम बाबर के वंशज हैं, तो फिर वो करेंगे। लेकिन अगर इस देश के संविधान कानून के दायरे में चलने वाली सरकार है तो पहले की किसी भी सरकार से बेहतर देश के नागरिकों के लिए करेंगे, हिंदू मुसलमान के साथ भेदभाव नहीं होगा। और ये आउटरीच किसी भी देश की सरकार के लिए, जो लोकतांत्रिक सरकार है उनके लिए जरूरी है। भारत का लोकतंत्र तो वैसे भी बहुत मजबूत है, मोदी उसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, आउटरीच में आम मुसलमान तक पहुंचना ये एक बात हुई, कितने लोगों तक पहुंच पाएंगे? जैसे अभी ये तस्वीरें चल रही हैं, मुस्लिम धर्म गुरुओं तक अपनी बात पहुंचाना। मुझे याद आता है 2022 में एक मुस्लिम इलाके के अंदर कतार में लगे हुए व्यक्ति से हमारे रिपोर्टर ने पूछा था कि ढक छुप के पूछा जाता है, सीधे तो नहीं पूछ सकते आप किसको वोट करेंगे, किन मुद्दों पर वोट करेंगे, किस क्या इश्यूज हैं।
घुमा फिरा करके।
तो जी हाँ, तो उन्होंने कहा, उस व्यक्ति का जवाब था कि जो हमारे उलेमा तय कर देंगे, जो हमारे उलेमा कह देंगे हम उस तरफ वोट कर देंगे। तो आउटरीच उलेमाओं में, धर्मगुरुओं में करने की क्या ज्यादा जरूरत है, क्योंकि मैसेज वहां से जाता है,
बिल्कुल निश्चित रूप से भाई, वो वो इन्फ्लुएंस करते हैं फैसले को कि कहाँ वोट करेंगे, किसका समर्थन करेंगे। तो जो ये तय कर रहा है, अगर आप उसको जो कहते हैं ना कन्वर्ट द किंग, तो अग, तो फिर बाकी प्रजा तो अपने आप हो जाएगी। तो जब तक उलेमा पर काम आप नहीं करेंगे, वहां से बदलाव नहीं आएगा, तब तक नीचे बदलाव नहीं आने वाला। क्योंकि ये ये समस्या जो एक किताब वाले धर्म है उन सब के साथ है, वहां ये छूट नहीं है। हिंदू धर्म में ये छूट है कि हम भगवान को माने ना माने तब भी हिंदू हैं, भगवान को गाली दें तो भी हिंदू हैं, और रोज पूजा करें तो भी हिंदू हैं।
न माने।
हम भगवान शंकर को माने तो भी हिंदू हैं, ये बजरंग बली को माने तो भी हिंदू हैं।
हिंदू।
तो ये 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 जो है सुविधा किसी और धर्म में जो है उपलब्ध नहीं है।
वहां नहीं है।
तो वहाँ बड़ा जो है एक एक बंद डिब्बे की तरह जो है सोच होती है। ऊपर से आदेश आता है, क्योंकि ऊपर से आसमानी किताब से सब कुछ आया हुआ है, उसको जो समझाने वाला है वो कैसे समझा रहा है, सब कुछ इस पर निर्भर करता
आपको लगता है ज्यादातर वोट जो है वो ऐसे ही इसी डायरेक्शन पर होता है?
है। बिल्कुल, ज़्यादातर आप देखिए तो चुनाव मतदान से पहले जो जुम्मे की नमाज होती है वहाँ से तय होता है, वहाँ वहाँ जो तकरीर होती है उसमें तय होता है कि वोट किसको देना है।
मैं आपको एक बड़ा अच्छा उदाहरण देता हूँ। उत्तर प्रदेश में जब मुलायम सिंह यादव सक्रिय राजनीति में थे तो वो क्या करते थे, वो चुनाव से छः महीने साल भर पहले जो स्थानीय स्तर की जो मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, उनके जो मौलाना उलेमा होते थे उनकी बैठकें बुलाया करते थे। गांव-गांव, जिले, इस तरह से बड़े जो दारुल उलूम देवबंद और बरेली और इनके इनके साथ तो उनकी बैठक होती थी, लेकिन उसके बावजूद जो नीचे के लेवल पे जो ये मस्जिदें और दरगाहें और जो गाँव में, गाँव या कस्बों में, उनकी बैठकें बुला करके उनको रीच आउट करते थे, क्योंकि लोकल स्तर पर उनका मैसेज जाता है।
जी, तो असली रीच आउट की जरूरत वहां है, तो किताबें जो है मन की बात की वहां बांटनी पड़ेंगी। चलिए,
तो इसीलिए एक लाख उर्दू कापियाँ छपवाई जा रही हैं।
बहुत शुक्रिया आप लोगों का आज फिर kissa kursi ka में ये तमाम किस्से हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। प्रदीप जी, विनोद जी, हर्षवर्धन जी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।